साथियों, जब तैलेंट, डेडिकेशन, डिटर्मिनेशन और स्पोर्ट्समर्ट स्फिरिट एक साथ मिलते हैं, तब जाकर कोई चेंपियन बनता है, हमारे देश में तो अधिकाउंस खिलाडी, छोटे छोटे शहरों, कस्पों, गाउं से निकल कर क्याते हैं। टोक्यों जा रहे अलिम्पिक दल में भी कई ऐसे खिलाडी शामिल हैं, जिनका जीवन बहुत प्रेरित करता है। हमारे प्रमीन जाधव जी के बारे में आप सुनेंगे तो आपको भी लगेगा कि कितने कठीन संगर्सों से गुजरती हुए प्रमीन जी यहां पहुँचे हैं। प्रमीन जाधव जी महराष्ट के सातारा जीले के एक गाउं के रहने वाले हैं। वो आर्चरी के बहतरीन खिलाडी हैं। उनके माता पिता मजदूरी कर परिवार चलाते हैं। और अब उनका भेटा अपना पहला ओलेम्पिक्स खेल ले टोक्यो जा रहा है। यह सिर्फ उनके माता पिता ही नहीं। हम सभी के लिए कितने घौरों की बात है। ऐसे ही एक और खिलाडी है हमारी नहा गोयल जी। नहा टोक्यो जा रही महिला होकी टीम की सदस्या है। उनकी मा और बहने साइकिल की फेक्टरी में काम करके परिवार का खर्च जुटाती है। नहा की तरह ही दिपिका कुमारी जी के जीवन का सभर भी उतार चड़ाओ भरा रहा है। दिपिका के फिता अटो रिक्षा चलाते हैं और उनकी मा नर्स हैं। और अब देखिए दिपिका अब टोक्यो अलिम्पिक्स में भारत की तरब से एक मात्र महला तिरंदाज हैं। कभी विश्वकी नंबर एक तिरंदाज रही दिपिका के साथ हम सब की सुभकामना है। साथियों, जीवन में हम जहां भी पहुंचते हैं, जितनी भी उचाई प्राप्त करते हैं, जमिन से ये जुडाओ, हमेशा हमें अपनी जड़ों से बांधे रखता है। संगर्ष के दिनों के बाद मिली सफरता का आनन भी कुछ और ही होता है। टोक्यों जा रहे हमारे खिलाडियों ने बच्पन में साधनों, संसाधनों की हर कमी का सामना किया। लेकिन वो डटे रहे, जुटे रहे। उत्तर प्रदेश के मुझफर नगर की प्रियंका गोस्वामी जी का जीवन भी बहुत सिख देता है। प्रियंका के पीता बस कंड़क्टर है। बच्पन में प्रियंका को वो बैग बहुत पसंद था, जो मेलल पाने वाली खिलाडियों को मिलता है। इसी आकरशन में उन्होंने पहली बार रेस वाकिंग प्रतियोगी किता में हिस्सा लिया था। अब आज वो इसकी बड़ी चेंपियन है। जवलिन थ्रो में भाग लेने वाले सिवपाल सी जी बनारस के रहने वाले हैं। सिवपाल जी का तो पूरा परिवार ही इस खेल से जुड़ा हुआ है। इनके पीता, चाचा और भाई सभी भाला फैकने में एक्सपर्ट हैं। परिवार की यही परंपरा उनके लिए टोक्यो ओलम्पिक्स में काम आने वाली है। टोक्यो ओलम्पिक लिए जा रहे हैं। चिराग शेटी और उनके पार्टर सात्विक साहिराज का होसला भी परेरित करने वाला है। हाल ही में चिराग के नाना जी का कोरोना से निधन हो गया था। सात्विक भी खुद पिछले साल कोरोना पोजिटिव हो गये थे। लेकिन इन मुश्किलों के बाद भी ये दोनों मैंस डबल सटल कमपोडिशन में अपना सर्व स्ट्रेस्ट देने की तैयारी में जुटे हैं। एक और खिलाडी से मैं आपका प्रिच्चे करना चाहूं जबा। ये है हर्याना के भीवानी के मनिश कौशिक जी। मनिश जी खेती किसानी वाले परिवार चाहते हैं। बचपन में खेतों में काम करते करते मनिश को बॉक्सिंग का शौक हो गया था। आज ये शौक उन्हें टोक्यो ले जा रहा है। एक और खिलाडी हैं। सीए भवानी देवी जी। नाम भवानी हैं और ये तलवार बाजी में एक्सपर्ट हैं। चेन्नेई के रहने वाली भवानी पहली भारतिये फेंसर हैं। जिन्होंने ओलेंपिक में क्वालिफाई किया है। मैं कहीं पढ़ रहा था कि भवानी जी की ट्रेनिंग जारी रहे। इसके लिए उनकी माने अपने गहने तक गिर्वी रख दिये थे। साथियों ऐसे तो अंगिनत नाम है। लेकिन मन की बात में मैं आज कुछ ही नामों का जिक्र कर पाया हूँ। टोक्यों जा रहे हर खिलाड़ी का अपना संगर्श रहा है, बरसों की महनत रही है, वो सिर्फ अपने लिए ही नहीं जा रहे हैं। बलकि देश के लिए जा रहे हैं। इन खिलाडियों को भारत का गवरों भी बढ़ाना है और लोगों का दिल भी जितना है और इसलिए मेरे देशवासियों में आपको भी एक सलहा देना चाहता हूँ हमें जाने अंजाने में भी हमारे इन खिलाडियों पर दबाव नहीं बनाना है बलकि खूले मन से इनका साथ देना है हर खिलाडी का उत्सा बढ़ाना है सोशल मीडिया पर आप हैस्टेक चीर फर इंडिया के साथ अपने इन खिलाडियों को शुबकामनाई दे सकते हैं आप क को कोई ऐसा आइडिया आता है जो हमारे खिलाडियों के लिए देश को मिलकर करना चाहिए तो वह आप मुझे जुरूर भेजिएगा हम सब मिलकर टोक्यों जाने वाले अपने खिलाडियों को सपोर्ट करेंगे चीर फ़र इंडिया चीर फ़र इंडिया चीर फ़र इंडिया